Hello everyone, welcome in Maya beauty world. आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि आप Olivia के pancake को डिफरेंट डिफरेंट वे में किस आ, कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो इसको यूज़ करने के कई तरीके हैं। आ, बस ये डिपेंड करता है कि आप किस ओकेजन के हिसाब से इसको यूज़ करना चाह रहे हैं। तो इसके मैं आपको चार तरीके बताऊँगी यूज़ करने के कि किस तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो आइए चलो ये बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। पहला तरीका है कि अगर आप इसकी इससे चाहते हो रेगुलर कवरेज, तो रेगुलर कवरेज के लिए आपको क्या करना है इसको कि अपना जो जो आपका ब्यूटी ब्लेंडर होता है, डैम ब्यूटी ब्लेंडर होता है, जैसे ये मेरा डैम ब्यूटी ब्लेंडर है, तो इसी को आप लेंगे। जैसे आप रोजाना में लगाना चाह रहे हैं और आप ज़्यादा हाई कवरेज नहीं चाहिए आपको, बस एक हल्की सी कवरेज चाहिए, बस थोड़ा सा आपके फेस पर चमक आ जाए, बस इतनी ही कवरेज चाहिए आपको। तो आप क्या करेंगे, डैम ब्यूटी ब्लेंडर लेंगे, बिल्कुल जैसा कि आप फाउंडेशन के लिए यूज करते हैं उस तरह का ब्लेंडर लेंगे आप। इसमें ज़्यादा पानी नहीं भरा हुआ होना चाहिए। तो इस तरह से आप लेंगे और अपने इसको फाउंडेशन, जैसे आप कॉम्पैक्ट पाउडर लगाते हो ना, आपको उसी वे में आप इस, आपको इसे लगाना है। आप अपना प्रोडक्ट लेंगे, इसमें देखिए इसमें प्रोडक्ट आ गया है, और आप इसको इसी तरह से अप्लाई करेंगे। तो इससे ना आपको एक हल्की कवरेज मिलेगी, हल्की सी लाइट सी कवरेज मिलेगी और डेली के हिसाब से वो परफेक्ट रहेगी। तो इसी तरह से आप इसको यूज कर सकते हैं। मतलब पहली जो तरीका ये है कि आप इस तरह से यूज कर सकते हैं, इसको कॉम्पैक्ट की तरह लगा सकते हैं, लेकिन ये आपका ये डैम्प होना चाहिए, सूखा नहीं होना चाहिए। जैसे आप कॉम्पैक्ट को तो आप सूखा लगाते हैं क्योंकि ये तो pancake है तो ये आता नहीं है, पिक नहीं होता है, तो ये आपका गीला रहेगा तो ये पिक हो जाएगा। तो आपको इसको थोड़ा सा मतलब इसको इसमें थोड़ा सा हल्का सा मतलब जैसे नॉर्मली आप रखते हो उस तरह से लेना है और आपको इसे अप्लाई करना है। इसको आप इसको इस तरह से भी लगा सकते हैं, इस तरह से भी लगा सकते हैं, मर्जी है आपकी, किसी तरह से भी लगा सकते हैं। आपको एक हल्की कवरेज देगा। अगर आपको इससे थोड़ी सी कवरेज जो है इसकी हाई चाहिए तो आप क्या करेंगे, आप इसी का स्पॉन्ज लेंगे, जो इसका स्पॉन्ज आता है ये वाला, इसी के साथ में आता है स्पॉन्ज, और इस स्पॉन्ज को आप क्या करेंगे, गीला कर लेंगे। जैसे ये मैंने कर लिया गीला, और इसको फिर आप स्क्वीज करेंगे, लेकिन इसमें थोड़ा सा वाटर आप रहने देंगे, जिससे कि क्या होगा, ये प्रोडक्ट को पिक कर सके। यानी कि आपको ना अपना स्पॉन्ज उतना ही गीला रखना है जितने प्रोडक्ट की आपको नीड है। तो मैंने इसमें इतना, ये इतना गीला रहने दिया है जितने प्रोडक्ट की मुझे नीड है, और मैं इसको इस तरह से लूंगी। और इसको एक बार आप पिक ना करें प्रोडक्ट को, धीरे धीरे करके पिक करें और फिर आप अपने अपने फेस पर अप्लाई करें। तो देखें इस तरह से मैंने ये ले लिया है। तो इसमें जैसे मैं मैंने ये पानी ज़्यादा ले लिया है तो ये ज़्यादा प्रोडक्ट को ही उठाएगा, मैंने ज़्यादा पानी लिया है तो, तो इस तरह से आपको लेना है। ये देखें ये मैंने लिया है ऐसे, और इसको थोड़ा सा इसको थोड़ा सा सेट होने दें, मतलब इसको थोड़ा सा दो एक दो मिनट के लिए, एक मिनट तो ज़्यादा हो जाता है, बीस सेकंड के लिए आप इसको छोड़ दें। और उसके बाद में क्या करेंगे, आप ब्रश से इसको ब्लेंड कर लेंगे इस तरह से। तो इससे आपका जो ये pancake है ना तो केक ही लगेगा और बिल्कुल आपको ना बिल्कुल इवन कवरेज देगा, बिल्कुल, और बिल्कुल इजीली आपकी स्किन में ये बैठ जाएगा। तो दूसरा तरीका ये है, ये तरीका काफ़ी अच्छा है और इससे आप बिल्कुल अच्छी कवरेज ले सकते हैं। ये देखें, दिख रही होगी आपको कवरेज। तो दूसरा तरीका ये है, आप इस तरह से रख सकते हैं। और इसके बाद में अगर आपको चाहिए बिल्कुल हाई कवरेज तो आप क्या करेंगे, अपने इसी में ही जो आपका pancake है, अपने pancake में ही पानी ले लेंगे थोड़ा सा। इस तरह से मैंने पानी ले लिया है, ये पानी ले लिया है और इसको आप, आप क्या करेंगे, थोड़ी देर छोड़ेंगे जिससे कि आपका pancake थोड़ा सा गीला हो जाए। और उसके बाद में आप क्या करेंगे, फ्लैट ब्रश लेंगे एक, और फ्लैट ब्रश से आप क्या करेंगे, इसको जैसे मैंने ये लिया, इस तरह से प्रोडक्ट को मैंने ले लिया है और मैं आपको यहाँ पर अप्लाई करके दिखा रही हूँ। आप इस तरह से इसको लेंगे और बिल्कुल जैसे नॉर्मली आप कोई पेंटिंग वगैरह करते हो ना, इस तरह से आप इसको लगाएँगे। ये आपने लगा लिया, ये मैंने यहाँ पर लगा के दिखा दिया है। और इसको उसके बाद में थोड़ा सा इसको सेट होने देंगे 20 सेकंड के लिए और फिर ब्यूटी ब्लेंडर से इसको आप स्प्रेड कर लेंगे। तो इसमें इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ूँगी, आपको जितना कवरेज चाहिए आप उतना ही इसमें ले सकते हैं। पानी लें इसमें और ब्रश से प्रोडक्ट लें और आप इसको लगा लें। तो इस तरह से आप इसको, इसमें आपकी क्या होगी, इसमें बिल्कुल आपकी हाई कवरेज आ जाएगी आपके फाउंडेशन से, सॉरी pancake से ही। तो आप इसको बाद में क्या करेंगे, इसको अपने ब्यूटी ब्लेंडर से इसको आ, सेट करेंगे। तो अभी मैं इसको थोड़ा ड्राई होने दूँगी, उसके बाद में मैं इसको ब्लेंड करूँगी। तो ये इसके बाद में इस तरह से आपको इसको ब्लेंड करना है, अपनी स्किन पर इसको बैठाना है, यानी कि आपकी स्किन इसको ऑब्जर्व सॉरी एब्जॉर्ब कर लेगी इस तरह से। ये देखें, तो ये थोड़ी और हाई कवरेज देगा। तो ये तीसरा तरीका है लगाने का। अगर आपको और ज़्यादा हाई कवरेज चाहिए, बिल्कुल ब्राइडल बेस के लिए चाहिए, देखिए आपको बिल्कुल डिफरेंस दिख रहा होगा, ये इतना है, ये यहाँ पर है, और यहाँ पर बिल्कुल जो मैंने पहले सबसे पहले बिल्कुल लाइट वाला बताया था वो था। अगर आपको बिल्कुल ब्राइडल बेस की तरह ही हाई कवरेज चाहिए तो आप क्या करेंगे, जैसे मैंने यहाँ पर हाथ पे अभी फाउंडेशन लगाया हुआ था, मैंने यहाँ पर क्रायोलान का सुप्रा बेस कलर लगाया हुआ था हाथ पर, तो मैं उसमें ही आपको ऐसे मतलब कोई भी फाउंडेशन लेना है, जो भी आप फाउंडेशन यूज़ करना चाहते हैं, जो भी आप ब्राइडल को लगाते हो बेस बनाते टाइम, या फिर अपने पर ही फेस पर आपको ब्राइडल बेस चाहिए, तो आप क्या करेंगे, पहले अपना फाउंडेशन लगा लेंगे। तो मैंने इस हैंड पर पहले ही लगाया हुआ था, क्योंकि मैंने एक वीडियो बनाई थी अभी क्रायोलान वाली, तो मैंने वो पहले ही लगाया हुआ था। तो उसको आप जब आप लगा लेते हैं उसके बाद में आप क्या करेंगे, जैसे मैंने ब्रश ही लिया है और इस ब्रश में भी प्रोडक्ट था, तो उसी में, उसी से ब्रश से आप क्या करेंगे, फिर से अपना मतलब ब्रश गीला कर सकते हैं, फिर pancake को ही गीला कर सकते हैं और अपना प्रोडक्ट उठाएँगे और इस पर लगा लेंगे। इससे आपको और बिल्कुल जैसे ब्राइडल जो होता है ना बेस, बिल्कुल ऐसा ही बनकर आएगा। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, देखें बिल्कुल हाई कवरेज आपको मिलेगी। ये देखें, ये मैंने इतने में ही लगाया था तो यहाँ तक है आपका और उसके बाद में नहीं दिख रहा तो इससे आपको और हाई कवरेज मिलेगी। तो ये चार तरीके हैं, आप चार तरीकों से लगा सकते हो। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो ड्राई स्किन वाले क्या कर सकते हैं, इसमें थोड़ा सा कोकोनट ऑयल रख कर लगा डाल करके और फिर उसको आप वाटर के साथ में मिक्स करके फिर अपने स्पॉन्ज से लगा सकते हैं। तो ड्राई स्किन वाले भी इसको इजीली विंटर में लगा सकते हैं। तो ये चार तरीके हैं, चारों ही तरीके बहुत अच्छे हैं। जिस तरह से आपको जिस तरह की कवरेज चाहिए आप उस हिसाब से इसको लगा सकते हैं। और बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, इसकी स्टेबिलिटी काफ़ी अच्छी है, पूरे दिन आपका स्टे करता है और वाटर प्रूफ होता है, स्वेट प्रूफ होता है ये आपका जो अगर एक बार सेट हो जाता है तो। और ब्राइडल्स के लिए बहुत अच्छा होता है और वैसे नॉर्मल पार्टी वगैरह में भी अगर आप चाहते हो तो, क्योंकि पार्टी में भी आजकल ना सभी हैवी कवरेज चाहते हैं, तो बिल्कुल ये आपका अच्छा कवरेज देगा और बिल्कुल सस्ता है, वन फिफ्टी रुपीज़ में ये आता है। तो बहुत अच्छा है प्रोडक्ट भी। और इसके लगाने के जो तरीके हैं तो आप अपने हिसाब से जिस तरह से आपको कवरेज चाहिए उस तरह से आप लगा सकते हैं। तो काफ़ी अच्छे तरीके हैं, तो आप इनको प्लीज़ ट्राई करके देखना। मेरे साथ में ना फीडबैक जरूर शेयर करना कि आपको ये किस तरह के लगे। तो ये मेरी वीडियो है, अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को आप लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, टिल then bye bye.